दोस्तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस वक्त मैं खड़ा हूँ जैपूर में और बिल्कुल कैनन इमेज स्क्वाइर के शोरूम के बहार और यह जो स्टोर है दोस्तो यह वर्जन 4 स्टोर है यानि की राजिस्थान का सबसे बड़ा और इंडिया का नंबर 2 कैनन इमेज स् स्टोर के अंदर वही पर अज सारी बाते करते तो दोस्तो बैं आच क्यों हूँ कैनन इमेज स्क्वाइर जैपूर के अंदर जो की वर्जन 4 स्टोर है बहुत बड़ा स्टोर है दोस्तों यहां सब कुछ आपको मिलेगा बट आज का फोकस है Canon R7 पर और यहां जैसे कि मैं देख पार हूं दोस्तों यह रखी आप देख रहें Canon R7 की body तो मैं आपको थोड़ा camera पर दिखाता हूं देखें दिस इस ब्यूटिफुल Canon R7 और सबसे अची चीज दोस्तों मैं आपको बता हूं यह देखें यहां पर आप देख पार हूं इसका जो grip है यह कितना अच्छा है बहुत ही deep grip है तो जब आप इसे hold करेंगे तो आपको एक ऐसास होगा कि बहुत ही अच्छी grip वाला जो है यह camera है और इसका मैं आपको बता हूं यह जो इसका total weight है दोस्तों यह है 612 gram यानि की battery और card मिलाके जो है 612 gram की only body है तो बहुत ही light weight है और बहुत ही इसकी build quality आप देखोगे तो मुझे काफी अच्छी लगी मैं थोड़ा सा close up के आपको दिखाना चाहूंगा देखिए यह आप पीछी का आप देख पा रहे हो दोस्तों यहाँ पर buttons कितने अच्छे से जो हैं यहाँ पर place की होए है autofocus, back button, autofocus, info button, play button और यह कुछ मुझे नया लग रहा है अभी बात करेंगे हम क्या है यह joystick है कि शाद नया feature कुछ add किया है और यहाँ पर आप देख पा रहे हो यह है इसका LCD screen जो I think 1.6 million dot का LCD screen है तो मुकेश जी सबसे पहले thank you so much for inviting us और तो आप मैं एक बार इधर आ जाता हूँ ताकि हम वीडियो आसानी से बना पाएं और यहाँ पर आप मुकेश जी बताएंगे इसके क्या-क्या खास features है R7 के सबसे पहले तो अपने इस camera के megapixels की बात करेंगे camera 32.5 megapixels का camera है sensor बिल्कुल लेटेस्ट है इसका dual pixel CMOS sensor है इसके अलावा 5-axis का body stabilization दिया है बहुत strong stabilization है आप running में भी shoot करते हैं तो camera बहुत कम shake करेगा इसके अलावा जो दिया है display इसकी variable दिया है पुरी 360 की display है जिस भी movement पर आप करना चाहे उस पर कर सकते हैं इसके अलावा 25,600 ISO दे रखा है नेटीव ISO 119200 तक आप लिजा सकते हैं अच्छा अब मेरे दो सवाल है आपने main main features तो बता दिये सबसे पहले तो यह कि यह कि किन लोगों के लिए camera अच्छा रहेगा R7 इनको बेसिकली आप वैडिंग में भी ले सकते हैं वाइड लाइफ के लिए भी ले सकते हैं क्योंकि इसके अंदर जो focus point है काफी fast focus है और दूसरा इसमें focus point भी 3 दे रखे है एक तो animal focus point, people focus point और vehicle focus point इसमें आच्छा अब बात करें मेरे जो दूसरा सवाल है मुकेश वो यह रहेगा कि इसमें जो वीडियोग्राफी के लिए क्या features इसके अंदर सब वीडियोग्राफी के अंदर इसके अंदर दो मोड दे रखे हैं एक IPB एक IPB light IPB के अंदर 4K आप 60P तक शूट कर सकते हैं दो मोड पे NTC अगर आप यूज में लेते हैं तो 60 फ्रेम तक आप 4K शू कर सकते हैं 4K के अंदर भी आप इसके अंदर 4K fine है normal 4K है और 4K cropping तीनों मोड दे रखे हैं अगर आपको जो भी उसमें अगर आपको जिसे EOS R में था 4K crop हो के आता था पुरा तो इसमें crop version भी आप ले सकते हो और आपको full भी मिलेगा without any cropping इसमें दोनों मोड है अच्छा इसमें एक चीज़ और में एड करना चाहूँगा जो शायद मुकी चीज़ बताना भूल के 4K 60 पे आप इंटरनली शूट कर सकते हैं इसके अंदर तो अगर आप C-Lock 3 यूज़ कर रहे हैं तो यहां पर आप 4-2-2 10-bit इंटरनली रिकॉर्ड कर पाएंगे स्क्यू उपर औ और इसके अलावा दोस्तों मुझे जो इसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ लगी वो लगा इसका compact size यानि कि अगर आप एक wildlife photography करते हैं sports photography, wedding photography तो यहां पर मेरे ख्याल से इसमें इसका mechanical shutter 15 है और electronic पे 30 fps so 30 fps is a very very good speed for any sports photography and wedding photography and wildlife photography तो यह camera उन्लोंगे काफी अच्छा रहेगा एक चीज़ और पूछना चाहूँगा यह जो है इसके साथ lens कौन सा हार है 18-150 तो यहां एक बर camera पे मैं दिखाना चाहूँगा दोस्तों यह जो इसके इंदर 18 पे 3.5 काम करेगा और 150 पे 6.3 तक जाएगा this is beautiful lens दोस्तों यह अभी नय इंटर्ड्यूस किया है Canon ने 18-150 mm focal length और इसका एक और भी तो lens आया है अभी 18-45 सर वो अभी अभी अवेलेबल लेंगे नहीं सर अभी नहीं है अब दोस्तों मैं शोरूम के थोड़ा सा बहार आया हूं और मुकेश का जो हम एक close-up लेंगे देखते हैं इसका image quality कैसा है और यहां मैं आपको बता दूँ लाइट बहुत लो है और मैं शूट कर रहा हूं ISO 5000 पे अपर्चर में रखा है 5.6 शटर स्पीड है 1.125 तो लेते हैं पिच्चर में और आपको लेके दिखाता हूं यहां पे इनका आई पे फोकस फटाक से लॉक हो गया है तो बताई यह का एक पिच्चर जो है थोड़ा मैं वाइड अंगल पे कोशिश करता हूं लेने के लिए थोड़ा सा मुकेश जी दूर और यहां पर मैं थोड़ा सा ISO कम करता हूं तो यह मैं ले रहा हूं कुछ ISO 1600 पे थोड़ा वाइड अंगल 3.5 अपर्चर है और 125 शुटर स्पीड दिख कर रहा हूं 4.5 पे शूट कर रहा हूं ISO 1600 रखा है विकाज शोडूम के अंदर है हम और आप देख रहे हैं पर कितनी अच्छी से फोकस लिया है तो अब आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको पिच्चर कैसा लगा कलर जो है दोस्तों यह मुझे बहुत ही नैच्रल अब यहां पर अगर हम देखें दोस्तों तो आप देखें हो बहुत ही नैच्रल कलर है सारा सेटिंग जो है मैंने डिफॉल्ट पर रखा है एंड कलर साइंस के बारे में बात करें तो मुझे काफी अच्छे लगे जैसा कि मैंने बताया है ग्रिप जो है वो मुझे इसकी का कर सकते हैं जैसे मैं यहां चेंज कर पा रहा हूँ जो आपको एक फीचर बता हूँ जो मुझे काफी अच्छा लगा देखें अभी आप देख रहे हैं यहां पर लिखा है 18 mm जयाने कि अभी वेरा लेंस है 80 mm फोकल लेंग जैसे इसे मैं जूम इन कर रहा हूँ 30 mm, 35 mm, 40 mm, 45 50 mm, 60 mm, देखें इस तरह से 70 mm, 100 mm और देखें 150 mm तक तो आपको यह चीज़ पीछे स्क्रीन पर दिखाई देती है जब आप फोटो लेंगे तो आपको आसानी होगी किस फोकल लेंग पे आपको फ्रेमिंग कैसी मिल रही है ताकि आपके पिक्चर जो है वो आपको थोड़े मिलें और आपको एक आइड़ा भी होगा कि भीया फोकल लेंथ कब किस फोकल लेंथ को इस्तिमाल करना है तो दोस्तो अब आप जो फोटेज देख रहे हैं यह है Canon R7 का फोटेज और यहाँ पर मैं आपको बता हूँ दोस्तो इसकी जो color science है आप मुझे comment करके बताएगा कैस लगी वीडियो फोटेज किस तरह की आ रही है अब यह जो camera है इसका जैसे मुझे आप आटो फोकसिंग काफी अच्छी है तो इस पे आप vlogging कर सकते हैं वीडियो production कर सकते हैं अगर आपको चोटी-मोटी short films बनानी है वो सारा काम इसकी उपर हो जाएगा तो overall इसका वीडियो फोटेज एक indoor के अंदर याने की जो showroom में light से उसमें इस तरह का दिखाए दे रहे हैं अब कभी मेरे पास यह camera exclusively आएगा तो मैं इसको पूरा अच्छे से detailed review करूँगा बट मेरा जो first experience है वो इस तरह का ही रहा आप देख पारे screen पर comment करके मुझे ज़रू बताएगा चले कुछ में low light पे बाहर भी एक footage लेने की कोशिश करता हूँ बाहर चलते हैं देखते हैं बाहर कैसी footage हमको मिल रही है अब दोस्तों यह जो footage देख रहा है यह outdoor में लिए 50 पे रखा इस वक्त और आप देख रहे हैं इस तरह का footage हमें मिल रहा है so low light performance आपको इसकी कैसी लेगी मुझे comment करके आप ज़रू बताएगा so this is the whole footage which you get from Canon R7 अब यह camera जैसे कि मैं आपको बताया दोस्तों sports photography, videography, wildlife photography, wedding photography, portrait photography, सब में आप use कर सकते हैं चलिए अब अंदर चलत अपना यह 18-150 mm का, अच्छा क्योंकि यह mirrorless camera है तो क्या RF series के सारे lenses इसमें लगेंगे क्योंकि यह crop sensor camera है, बिल्कुल sir, RF series के सारे lenses इसमें लग जाएंगे बिना mount adapter के, direct आप लगा सकते हैं, और जो पुराने अपने EF mount lens आते थे वो इसमें लगेंगे, वो adapter लगा के हो जाए Sir, इसके अंदर जो best है, आप slow motion इसमें बना सकते हैं, 100 frame तक slow motion शूट कर सकते हैं, time-lapse आप इसमें बना सकते हैं, इसके अलाव इसका battery backup भी बहुत अच्छा है, कितना है battery backup? 230 mh की battery दिये जो बिल्कुल लेटेस्ट है भी Canon की, LP6NH Okay, तो यह सारे features जो हैं बताए हैं, आखिर में price कितनी है, और only body का, and with kit lens के साथ Body की MRP जो है, 27,995 है, और kit के साथ, 24,995 है, जो भी best होगा, वो यहां कर दिया जाएगा Okay, मतब discount की गुंजाईश है, okay, तो price wise आपको कैसा लगा, महेंगा है, या ठीक है, Canon निकाला है, आपको आपका personal क्या चीज़ है कि आपको कैसा लगा pricing? Sir, features wise बहुत best है, जितने इसमें features दे रखे हैं, 4K वगर भी दे रखा है, आपको slow motion, time-lapse वगर, बहुत सी चीज़ इसमें दे रखी है, उसके बहुत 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 है, Sir, कई लोग बोलते हैं कि Sir, इतना पैसा है, तो इतने में full frame भी आ जाता है, तो उस पे क्या बोलना चा Anyway, दोस्तों, तो यह है Canon R7, अब मुझे जो personally इसमें चीज़ अच्छी लगी, क्योंकि मेरा तो आज बिल्कुल एक first head experience ही रहा, डेटेल रिव्यू में फिर तुरे time का ज़रूर बनाऊंगा इसका, मुझे इसमें joystick अच्छी लगी, एक मुझे फीचर अच्छा लगा, जो मै दिया गया है, और इसका जो है यह viewfinder, electronic viewfinder वो मुझे काफी अच्छा लगा, इसका जो screen है, जब हम picture swipe करते हैं, तो वो ही बहुत sensitive है, और काफी responsive screen है, overall इसकी जो grip है वो भी मुझे अच्छी लगी, overall अगर मैं काहूं दोस्तों, तो यह एक बहुत ही अच्छा camera है, अगर आप आपका काम जो है, एक amateur photographer है, या आप एक professional photography की तरफ जा रहे हैं, और अच्छा एक group sensor camera ढूंड रहे हैं, तो वहाँ पर Canon R7 is quite promising, आपको इसकी photos, इसकी video footage, इसकी features कैसे लगे, मुझे आपकी comments का रहेगा इसार, ज़रू बताएगा दोस्तों, आज के लिए तना ही जल्दी मिल